नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल STUDY OF EDUCATION में। मैं Sukhda Trivedi education paper two का मॉक टेस्ट टू लेकर के आप लोगों के सामने प्रेजेंट हूँ दोस्तों। तो आज चलिए शुरुआत करते हैं हमारे मॉक टेस्ट टू की, जो कि स्पेसिफिकली education paper two के ऊपर होने वाला है। इसके पहले जो मॉक टेस्ट हुआ है दोस्तों, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो वहां पर जाकर के आप देख सकते हैं। इसके अलावा एजुकेशन पेपर पर जितनी भी थ्योरी क्लासेस हुई हैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो भी आप जाकर के देख सकते हैं। इसके साथ पेपर वन की जितने भी हमारे लेक्चर और एम सी क्यू सीरीज चल रही है वो भी आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं अपने मॉक टेस्ट की। रिक्वेस्ट ये रहेगी कि वीडियो को पॉज कीजिएगा, पहले खुद आंसर देने की कोशिश कीजिए, then जो है आप उसका आंसर देखिएगा, इससे आपकी प्रिपरेशन थोड़ी बेहतर रहेगी। और अपने स्कोर्स कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर वन आ रहा है आप लोगों के सामने। Application of principle of sociology to education is known as. जब समाजशास्त्र के सिद्धांतों को शिक्षा के लिए उपयोग किया जाता है, है ना, उसमें अप्लाई किया जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है इन सभी में से? तो क्या कहा जाता है? होप आप लोगों को पता होगा, आंसर आपने देख लिया होगा। और अब मैं इसका आंसर देने वाली हूँ, आप लोगों को पॉज करके खुद आंसर जरूर दीजिएगा। Sociology of education, educational sociology, social foundation of education, social science of education. तो दोस्तों इसे कहते हैं सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन। जब सोशियोलॉजी के प्रिंसिपल्स को एजुकेशन में अप्लाई किया जाता है, सोशियोलॉजी के जो रूल्स हैं उनको, रूल्स या कह सकते हैं प्रिंसिपल है उनको जब हम एजुकेशन में अप्लाई करते हैं तो वो क्या कहलाते हैं? Application sorry sociology of education कहलाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू जो है, education sociology deals with which aspect of education. तो एजुकेशनल सोशियोलॉजी जो है वो एजुकेशन के किस एस्पेक्ट से डील करती है? तो जाहिर सी बात है एजुकेशनल सोशियोलॉजी है तो किससे करेगा? सोशल से करेगा, सोशल एस्पेक्ट ऑफ एजुकेशन से ये डील करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कल्चर is, culture क्या है? What is culture? ठीक है, तो इसमें से आपको पहचानना है the characteristic and product of the learn behaviour of a group of people, sum total of feeling of the people of a group, totality of mutual understanding of people. तो ना ही फीलिंग होती है, ना ही म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग की बात होती है, totality of mutual understanding of the group of people ये भी नहीं होता है। होता क्या है, किसी एक, हम बोलते हैं ना ये हमारा कल्चर है, तो कल्चर हमने किससे सीखा होता है? अपने बड़ों से सीखा होता है। तो वो कैरेक्टरिस्टिक या product of the learn behaviour of a group of people. तो ग्रुप ऑफ पीपल मतलब हमारी हमारा घर, हमारा समाज, हमारी सोसाइटी जो हमको कल्चर देती है, कुछ कैरेक्टरिस्टिक और कुछ बिहेवियर्स हमको जो सिखाती है वही क्या कहलाता है, कल्चर कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following does not influence the process of education. अब हम जानते हैं कि एजुकेशन की जो प्रोसेस है उसके ऊपर अलग अलग फैक्टर्स काम करते हैं, पर इनमें से वो कौन सा फैक्टर है जो कि एजुकेशन प्रोसेस को इन्फ्लुएंस नहीं करता है। ठीक है, तो culture of society and social institution, तो जाहिर सी बात है ये तो इफेक्ट डालते हैं, है ना। जिस सोसाइटी का जैसा कल्चर होता है वहाँ का करिकुलम वैसा होता है, सोशल इंस्टीट्यूशन जैसे होंगे वैसे वहाँ की एजुकेशन होगी। Social class structure, upper middle class of the society और the political organisation of society. तो देखिए पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का भी इफेक्ट रहता है, है ना, हमारे एजुकेशन के ऊपर, और सोशल क्लास का भी रहता है, जैसी क्लास होगी वह उस तरीके का भी एजुकेशन प्रोसेस होती है ना, अकॉर्डिंग टू सोशल क्लास भी होता है। तो किसका इफेक्ट नहीं पड़ता, upper middle class of the society, इसका कोई डायरेक्ट इन्फ्लुएंस नहीं है, क्योंकि upper middle class of the society ये तो सोसाइटी का पार्ट है ना, बाकी क्या है, बाकी तो इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, which one of the following social institution of India does not have a profound effect on education? तो ये जो सोशल इंस्टीट्यूट आपके सामने लिखे हुए हैं इनमें से एजुकेशन के ऊपर किसका इफेक्ट नहीं होता है, not have a profound effect. ठीक है, तो आपकी एजुकेशन के ऊपर फैमिली का इफेक्ट होगा, गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग एजुकेशन चलती है, रिलीजियस भी होती है एजुकेशन, है ना, धर्म के अकॉर्डिंग भी एजुकेशन दी जाती है, पर बिजनेस क्लास ऑर्गेनाइजेशन का एजुकेशन के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। तो मतलब क्या हुआ, इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The maximum contribution of the process of socialization in general comes from. तो maximum contribution to the process of socialization, तो ये जो सभी आपको दिए हैं इनमें से सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन सोशल सोशलाइजेशन सामाजिकरण की जो प्रक्रिया है उनमें सबसे ज्यादा आपको कौन हेल्प करता है, टीचर करता है, होम, स्कूल या कम्युनिटी। तो दोस्तों हमारे घर का हमारे सोशलाइजेशन प्रोसेस के ऊपर बहुत ज्यादा इफेक्ट रहता है। बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल है, अगर पेरेंट्स नमस्ते करना सिखा रहे होते हैं बच्चे को तो वो सोसाइटी में वो वैसे ही सोशल बिहेवियर करता है, जब भी कोई उसको बड़ा दिखता है तो वो एक बहुत छोटे से एग्जाम्पल से इसको समझ रहे हैं हम, तो जब भी कोई बड़ा दिखता है तो वो उसको हाथ जोड़ करके नमस्ते या सलाम कह सकते हैं, जो भी आपका रिलीजन हो उसके अकॉर्डिंग। तो ये सोशलाइजेशन हमको कौन सिखाता है, सबसे मेन कंट्रीब्यूशन किसका होता है, होम का होता है हमारी लाइफ में, कि हमको कैसे सामाजिक बनाता है हमारे घर के लोग। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, socialization is a process of converting a biological organism into. तो सोशलाइजेशन जो प्रोसेस होती है, ठीक है, तो जैसे कि एक कहावत भी हम जानते हैं, है ना, man is a social animal. तो सोशल होने से क्या मतलब है यहाँ पर, ठीक है, मतलब कि वो जो है रिलेशंस को समझता है, सही गलत का निर्णय कर सकता है, अलग अलग भावों को समझता है, इमोशंस को समझता है, तो वहाँ क्या आ जाता है, कॉपरेशन समझता है, तो वो क्या हो जाता है एक तरीके का सोशलाइजेशन। तो जानवर भी वही हैं, हम भी वही हैं, पर हमारे पास क्या है, हमारे पास तर्क क्षमता है, सही गलत को समझने की क्षमता है, ठीक है, रिश्तों को कैसे मैनेज करना है, कैसे डील करना है, वो हमारे पास है। तो हम एक बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, सॉरी बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म है, और by the process of socialization हम क्या बन जाते हैं, एक सोशल मैन बनते हैं। क्या बनते हैं, सोशल मैन। तो सोशलाइजेशन जो है हमें एक बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म से क्या बनाती है, सोशल मैन बनाती है, एक सामाजिक इंसान बनाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Individual and society are considered as, individual और सोसाइटी क्या है, क्या एक दूसरे के इंटरडिपेंडेंट है, कॉन्ट्राडिक्टरी अपोजिट है, कॉम्प्लीमेंट्री एक दूसरे के पूरक है, या सप्लीमेंट्री अनुपूरक है। तो इंडिविजुअल एंड सोसाइटी जो है दोस्तों एक दूसरे के इंटरडिपेंडेंट होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो जरूर अपने कमेंट्स में आप स्कोर लिखते चलिए, ठीक है, कितने क्या स्कोर आए हैं आपके, उससे मुझे क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा पता पड़ जाता है। One of the basic principle of socialization individual is, one of the basic principle of socializing individual is, तो इनमें से कौन सा एक बेसिक प्रिंसिपल है जो कि इंसान के सोशलाइजेशन के लिए इम्पोर्टेंट है। तो uh, दोस्तों देखिए, हम जो सोसाइटी में हम वही करते हैं जो देखते हैं, ठीक है। तो बेसिक प्रिंसिपल ऑफ सोशलाइजेशन क्या हो जाएगा यहाँ पर, इमिटेशन, मतलब कि अनुकरण। जैसा हम करते हुए अपने पेरेंट्स को देखते हैं, हमारे भी हमारी भी सोशल एबिलिटीज वैसी ही डेवलप होती है, या जो हमें पेरेंट्स करने को बोलते हैं या वो कर, उन्हें जो करते हुए देखते हैं हम भी वैसे ही होते हैं, हमारा सोशलाइजेशन भी वैसे ही होता है। तो अनुकरण जो है एक इसका बेसिक प्रिंसिपल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I think last question भी है। Which of the following is not a constant on the social change in India. तो निम्नलिखित में से कौन भारत में एक सामाजिक परिवर्तन के अवरोध में नहीं है? तो इनमें से किन किन में मतलब सामाजिक परिवर्तन होता है, जो नहीं है वो सही आंसर होगा।
धर्म के कारण होता है, भाषा के कारण होता है, मॉडर्नाइजेशन के कारण होता है। तो क्या बोल देंगे हम यहाँ पर, नहीं होता है, पूछा गया है आपसे, अवरोध नहीं है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं, इसका जो है सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो होप आप लोगों को क्वेश्चन पसंद आए होंगे। पसंद आया हो तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck and bye.